बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear students, I am Professor Waqar Ali. आज हम lecture number five chapter number two computer memory में से ही types of memory according to built up जो है डिस्कस करेंगे, जो कि लास्ट लेक्चर के साथ बिल्कुल मैच करता है। लास्ट लेक्चर में भी हमने बिल्ट अप को ही डिस्कस किया था, जिसमें हमने डिस्कस किया था कि जब हम डिवाइड करते हैं according to built up structure तो हम थ्री डिफरेंट कैटेगरीज में, थ्री डिफरेंट टाइप्स में अपनी मेमोरी को डिवाइड करते हैं। जिसमें सबसे पहली मेमोरी हमने जो डिस्कस की थी वो थी चिप मेमोरी। उसके बाद सेकंड वन जो डिस्कस की थी दैट इज मैग्नेटिक मेमोरी। आज हम जो थर्ड मेमोरी, जो रिमेनिंग पोर्शन था उसको डिस्कस करेंगे, और वो कौन से आपका Optical Memory. चले मूव करते हैं टुवर्ड्स बोर्ड और देखते हैं क्या है। कहते हैं Optical Memory बेसिकली रीड और राइट करती है डेटा को या इंफॉर्मेशन को यूजिंग लेजर टेक्नोलॉजी। अब जब भी बात ऑप्टिकल की आएगी ना, तो इसका मतलब है हम डिस्कशन किसकी कर रहे होंगे, लेजर से रिलेटेड। आप देखते हैं, आप जब कहते हैं कि ऑप्टिकल माउस, तो इसका मतलब है हम कौन से माउस की बात कर रहे हैं, लेजर माउस की बात कर रहे हैं। बात क्लियर हुई? तो लिहाजा यहां से हमें अंदाजा हो जाता है कि जब भी हम ऑप्टिकल की बात करेंगे तो हम जो टेक्नोलॉजी यूज कर रहे होंगे that is your laser technology. अब क्या कहता है, जो Optical Memory है उसके अंदर जो रीड और राइट किया जाता है वो with the help of laser technology किया जा रहा होता है। सेकंड क्या कहता है, कहता है data store in the form of pits and lands. अब जरा गौर कीजिएगा, जब हमने बात की थी क्या कहते हैं चिप मेमोरी की, तो हमने कहा था जीरो वन सेल्स की फॉर्म में हो रही है। जब हमने बात की थी आपकी मैग्नेटिक मेमोरी की, तो हमने कहा था मैग्नेटिक स्पॉट्स और नॉन मैग्नेटिक स्पॉट्स की बात कर रहा है। अब हम बात कर रहे हैं पिट्स एंड लैंड्स की, यानी कि बम्प्स एंड लैंड्स की। समटाइम आपको बुक में मिल रहा होगा पिट्स का वर्ड, समटाइम उसके अगेंस्ट आपको मिल रहा होगा बम्प्स का वर्ड। लैंड सेम रहेगा। इसका मतलब है पिट्स और लैंड्स की फॉर्म में अब आपकी इंफॉर्मेशन क्या हो रही होगी, स्टोर हो रही होगी। बात क्लियर होगी? जहां पर लैंड होगी बिल्कुल स्मूथ, वहां पर आपका डाटा क्या होगा, जीरो को रिप्रेजेंट कर रहा होगा। और जहां पर पिट्स या बम्प्स होंगे वहां पर डाटा की रिप्रेजेंटेशन आपकी क्या आ रही होगी, वन की फॉर्म में। बात क्लियर होगी? यानी कि पिट्स या बम्प्स किसको रिप्रेजेंट करती हैं, वन को, जबकि लैंड्स बेसिकली किसको रिप्रेजेंट करती है, जीरो को। यहां पर भी आपकी इंफॉर्मेशन डिजिटल फॉर्म में स्टोर हो रही है, यहां पर भी आपकी इंफॉर्मेशन बेसिकली वन और जीरो की फॉर्म में स्टोर हो रही है। लेकिन अब क्या हो गया है, मेथड चेंज हो गया है। हम जहां पर मैग्नेटिक स्पॉट और नॉन मैग्नेटिक स्पॉट की बात कर रहे थे मैग्नेटिक मेमोरी के अंदर, यहां पर अब बात कर रहे हैं पिट्स, बम्प्स या लैंड की। पिट्स और बम्प्स अल्टरनेटिवली इस्तेमाल किया जा सकता है, जबकि लैंड्स आपके जीरो को ही रिप्रेजेंट करते हैं।
फिर उसके बाद क्या कहता है, जब भी लेजर स्कैनर, जो आपके लो पावर लेजर स्कैनर होते हैं, ये बेसिकली यूज करते हैं किस चीज को, डाटा को और इंफॉर्मेशन को, कहां से, वही पिट्स और लैंड से, और फिर उन्हें कन्वर्ट किया जाता है डिजिटल फॉर्म के अंदर। डिजिटल फॉर्म हमने क्या कहा है, वन और जीरो की बात करें, लिहाजा पिट को जब रीड करेगा तो एक सिंगल पिट को रीड करके सिंगल वन, और अगर एक लैंड को रीड कर रहा है तो इसका मतलब उसके अगेंस्ट एक सिंगल जीरो जो है वो रिप्रेजेंट करना शुरू कर देगा। दो पिट्स हैं डबल वन आ जाएगा, थ्री पिट्स हैं ट्रिपल वन आ जाएगा। इसी तरह जितने पिट्स होंगे उतने नंबर ऑफ वन्स आ जाएंगे, और सेम इसी तरह जितने नंबर ऑफ लैंड्स होंगे उतने नंबर ऑफ जीरोस आपके प्लेस कर देगा, और ये डिजिटल इंफॉर्मेशन होगी। But make sure it's a low powered laser scanner, हमें बहुत ज्यादा पावर की जरूरत नहीं होती, क्योंकि लेजर बेसिकली क्या करती है, कहते हैं लेजर बीम या जो रीड और राइट हेड है, ये लेजर बीम को रिफ्लेक्शन मैकेनिज्म के जरिए बेसिकली क्या करता है, रीड और राइट करता है। कहता है जब आप ट्रैक के ऊपर लेजर बीम को थ्रो करते हैं तो जहां पे तो लैंड होता है वहां पे रिफ्लेक्शन प्रॉपर होती है, जहां पे पिट्स होती है वहां पे रिफ्लेक्शन प्रॉपर नहीं होती। कहता है जब रिफ्लेक्शन प्रॉपर मिल रही है तो उसे क्या रिप्रेजेंट करेगा, जीरो से, और जब रिफ्लेक्शन प्रॉपर नहीं मिल रही तो क्या रिप्रेजेंट करेगा, वन के साथ, यानी कि वहां पे पिट हो गया। फिर वह कहता है अगर हम साइज की बात करें, जो आपकी ऑप्टिकल डिस्क हैं मोस्टली, जिसमें सीडीज, डीवीडीज, ब्लू रे वगैरह शामिल हैं, ये जितने भी आपकी ऑप्टिकल डिस्क हैं ये याद रखिएगा इनका साइज सेम होता है। और वो साइज क्या है, कहता है अगर साइज एंड डायमीटर डिस्कस किया जाए तो 12 सेंटीमीटर, 12 सेंटीमीटर को मिलीमीटर में कन्वर्ट करें तो 120 मिलीमीटर, और अगर इंचेस में कन्वर्ट करें तो 4.72 इंचेस बनता है। यानी कि जो आपकी ऑप्टिकल डिस्क है उसको जब आप साइज लेंगे डायमीटर के हिसाब से तो 12 सेंटीमीटर, 122 मिलीमीटर या फिर 4.72 इंचेस होगा। लेकिन इसकी थिकनेस की अगर बात की जाए तो कहता है वो कितनी है, 1.2 mm, यानी कि मिलीमीटर, बहुत बारीक होती है। बात क्लियर होगी यहां तक? यहां तक जो से हमने कुछ पॉइंट डिस्कस किए हैं। अब आगे मूव करते हैं टुवर्ड्स नेक्स्ट बोर्ड, और रिमेनिंग जो पोर्शन है Optical Memory का जो बिल्ट अप है उसको डिस्कस करते हैं। जी डियर स्टूडेंट्स, Optical Memory के रिमेनिंग पॉइंट्स में आप देखें, सबसे पहला पॉइंट लिखा हुआ है provide cheaper and greater memory capacity. कहते हैं चीप इन कॉस्ट है, लेकिन कैपेसिटी, storage कैपेसिटी बहुत ज्यादा है। मेक श्योर ये जो सी मोस्टली आपकी Optical Memory है, ये याद रखिएगा मोस्टली बैकअप वगैरह के लिए इस्तेमाल की जा रही होती है।
बैकअप यानी कि ये फिक्स डिस्क नहीं है, बैकअप के लिए इस्तेमाल की जाती है, पोर्टेबिलिटी के लिए इस्तेमाल की जाती है। डाटा एक जगह से राइट कर लें, आप एक कंप्यूटर से उसे मूव करवा के किसी दूसरे कंप्यूटर पे जाकर स्टोर करवा लें, ये इन पर्पसेस के लिए इस्तेमाल की जा रही होती है। इसीलिए अभी क्या कह रहा है, कहते हैं एक अच्छी खासी कैपेसिटी आप इसके ऊपर स्टोर कर सकते हैं। दूसरी मेन बात क्या कह रहा है, दूसरी मेन बात ये कह रहा है कि जी ये बहुत ज्यादा लो इन कॉस्ट। आप अगर एक सीडी परचेज करना चाहें तो हो सकता है 25, 30, 50 रुपीज की मिल जाए। आप डीवीडी परचेज करना चाहें तो 100 रुपीज की मिल जाए, जो कि आपके 15, 16 जीबी तक का डाटा स्टोर कर सकती है। इसी तरह ब्लू रे डिस्क कहता है कि 400, 500 की मिल जाएगी, लेकिन उसके अंदर जो डाटा है स्टोरेज कैपेसिटी वो 300 जीबी तक हो सकता है आपका डाटा। लिहाजा ये आपके बैकअप के लिए इस्तेमाल की जा रही है कि आपकी हार्ड डिस्क पे जो डाटा पड़ा हुआ है उसका बैकअप बना के हम रख लें कि ताकि कभी किसी वजह से आपका कंप्यूटर सिस्टम अगर फेलियर हो जाता है उसका, तो उसके अंदर अगर डाटा लॉस हो जाता है तो हमारे पास बैकअप मौजूद हो, हम उसे दोबारा यूज कर सकें, दोबारा कंप्यूटर में सेव करके उसे इस्तेमाल के काबिल बना सकें। यहां तक बात क्लियर होगी। अब जरा उसके बाद क्या कहता है, कहता है data stored on a spiral track. Spiral क्या होता है, आप देखते हैं स्प्रिंग, ठीक है, वो क्या कह रहा होता है, एक कॉर्नर से शुरू होता है और चलता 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 सर्कुलेट करता हुआ एक सेकंड कॉर्नर पे जाता है। जैसे कि यहां पर अगर गौर करें, ये बेसिकली स्पाइरल है, ये इसकी स्टार्टिंग पॉइंट है, ये मूव करता जा रहा है, करता जा रहा है, करता जा रहा है और करता जा रहा है, और ये इसका बेसिकली क्या है, एक एंडिंग पॉइंट। यानी कि जितने भी आपकी Optical Memories होंगी उनका जो बिल्ट अप है उसके अंदर एक सिंगल ट्रैक है, और वो ट्रैक कौन सा है, स्पाइरल ट्रैक। कैसे, जैसे कि अगर मैं बात करूं, ये कोई Optical Memory है, ये सेंट्रल उसकी जो फिलिंग होती है, जो एम्प्टी होल होता है वो है। जैसे ही आपका सेंट्रल ट्रैक से है, यहां से बेसिकली आपका क्या हो रहा है, स्टार्ट हो रहा है। बात क्लियर हो, ये आपका क्या है, स्टार्ट, और ये मूव करते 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 यहां पर आपका क्या हो रहा है, एंड हो रहा है। और याद रखिएगा ये एक ही ट्रैक है, इसमें मल्टीपल ट्रैक्स नहीं होते जिस तरह के बाकी मैग्नेटिक मेमोरीज के अंदर होते हैं। यहां तक बात क्लियर होगी, कोई इशू तो नहीं है। इसका मतलब है यहां पर आपका जो डाटा एक स्पाइरल ट्रैक के ऊपर स्टोर हो रहा होता है, और जब भी आपका रीड और राइट हेड जो कि लेजर टेक्नोलॉजी को यूज कर रहा है वो रीड करना स्टार्ट करेगा तो स्टार्टिंग हेड से स्टार्ट करता है और कहां तक जाता है, एंडिंग हेड तक। लेकिन याद रखिएगा ये रैंडम एक्सेस मेमोरी है, इसमें आप अगर पहले ट्रैक को रीड करने के बजाय दसवां ट्रैक यानी कि टेंथ पोजीशन पे जो डाटा मौजूद है उसे रीड करना चाह रहे हैं तो डायरेक्ट जो से उसे एक्सेस कर सकते हैं।
यहां तक बात क्लियर होगी। इसके अंदर जो एग्जांपल्स है ये मैं पहले बता चुका हूँ, सीडीज इसके एग्जांपल्स में आ सकती हैं, डीवीडीज इसके एग्जांपल्स में आ सकती हैं और ब्लू रे इसके एग्जांपल्स में आ सकती हैं। और यही तीनों मोस्टली आपकी Optical Memories हैं जो कि इस्तेमाल की जा रही होती है। यहां तक हमारा जो मेमोरी बिल्डअप का टॉपिक है वो क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। अब क्योंकि ये टॉपिक लिंक कर रहा था, वो क्या था कि Types Of Memory डिस्कस करें according to the built up and retention power. हमने क्या किया, दोनों को सेपरेट कर लिए। पहले हमने सिर्फ किस चीज को डिस्कस किया, बिल्ट अप को, कि जब हम उसको बिल्ड अप करते हैं तो उसके लिए जो स्ट्रक्चर्स, उसके लिए जो कैपेसिटी, उसके लिए जो आप लेआउट इस्तेमाल करते हैं वो क्या है, वो डिफरेंट है। ठीक है, जैसे कि हमने बात की थी चिप मेमोरी के अंदर ट्रांजिस्टर्स यूज किए जा रहे थे, मैग्नेटिक मेमोरी के अंदर मैग्नेटिक स्पॉट्स और नॉन मैग्नेटिक स्पॉट्स यूज किए जा रहे थे। जैसे कि हमने बात की Optical Memory के अंदर आपकी जो डिजिटल इंफॉर्मेशन है वो किस फॉर्म में स्टोर हुई थी, पिट्स या लैंड्स की फॉर्म में, बम्प्स या लैंड्स की फॉर्म में। यहां तक बात क्लियर होगी। अब हम आगे मूव करते हैं और देखते हैं कि Types of Memory according to the retention power. Retention का वर्ड रिटेन से निकलना है, होल्ड करना, रुक जाना। बात क्लियर हुई, रिटेन करना क्लियर होगी। अब कहता क्या है, कहता है on the basis of retention power, यानी कि कितनी देर रोक के रख सकते हैं ये पावर। कहता है उस पावर की बेस पे memory can be divided into two types. कहता है मेमोरी को दो हिस्सों में डिवाइड किया जा सकता है। एक आपकी क्या है Volatile Memory, दूसरी आपकी क्या है Non-Volatile Memory. अगर जब हम बात करें, शुरू में हमने जब मेमोरी की डिस्कशन करनी स्टार्ट की थी तो हमने कहा था कि आपकी मेमोरी दो तरह की होती है। एक आपकी कौन सी है जो कि टेम्परेरी डाटा स्टोर करती है और एक आपकी कौन सी है जो कि परमानेंट डाटा स्टोर करती है। कहता है ये Retention Power से ही ताल्लुक रखता है। अब हम आगे फर्दर वन बाय वन इनको डिस्कस करते हैं तो हमें पता चलेगा कि ये Volatile और Non-Volatile बेसिकली है क्या। चलें मूव करते हैं टुवर्ड्स नेक्स्ट पॉइंट। जी डियर स्टूडेंट्स, अब हम बात कर रहे थे Retention Power के हवाले से और हमने क्या कहा है कि मेमोरी को हम दो हिस्सों में डिवाइड करते हैं। वो कौन कौन से हैं? एक आपकी मेमोरी Volatile कहलाती है और एक आपकी Non-Volatile कहलाती है। Volatile का क्या मतलब है? कहते हैं टेम्परेरी। टेम्परेरी कैसे हो सकता है? कहता है जब तक आपकी मेमोरी को इलेक्ट्रिक पावर मिलती रहेगी, पावर सप्लाई मिलती रहेगी, वो डाटा को अपने पास होल्ड करके रखेगा, स्टोर करके रखेगा। आप उसे इस्तेमाल करें, उसके ऊपर डिफरेंट ऑपरेशंस परफॉर्म करें, आप उसे मैनिपुलेट करें, यानी कि किसी भी किस्म का उसके ऊपर ऑपरेशन परफॉर्म करें, कोई मसला नहीं। लेकिन अगर किसी भी वजह से वो पावर सप्लाई उसकी कट हो जाती है या कोई इंटरप्शन आती है, तो क्या होगा, जो भी डेटा उस मेमोरी के अंदर पड़ा हुआ है वो क्या हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। बात क्लियर हुई? कहता है याद रखेगा आपकी जो Volatile Memory है उसके बारे में क्या कहता है, इट्स अ टेम्परेरी मेमोरी। जो डाटा भी इसमें स्टोर होगा वो क्या होगा, टेम्परेरी होगा, यानी कि फॉर द टाइम बीइंग इसे यूज किया जा सकता है, हो सकता है कुछ टाइम के बाद वो डाटा वहां पर मौजूद ना रहे। फिर क्या कहता है, it requires power to maintain the store information. कहता है कॉन्टिन्यूली इसे पावर की जरूरत है, जब तक इसे पावर मिलती रहेगी, जब तक इसे करंट मिलता रहेगा, जब तक इसे इलेक्ट्रिक सप्लाई मिलती रहेगी, ये इंफॉर्मेशन को अपने पास स्टोर करके रख सकता है। लेकिन जैसे ही आपकी पावर सप्लाई कट डाउन हुई, उसमें किसी किस्म की इंटरप्शन आई, याद रखिएगा जो भी डाटा इसके अंदर मौजूद है वो क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा। जैसे कि नेक्स्ट पॉइंट में क्या कहता है, कहता है retain information as long as power supply is on. तब तक इंफॉर्मेशन को रिटेन करके रखेगा, संभाल के रखेगा, रोक के रखेगा जब तक कि इसे पावर सप्लाई मिलती रहेगी या पावर ऑन रहेगी। और उसके बाद क्या कहता है, stored information lost when power supply is off और इंटरप्टेड। जैसे ही आपकी पावर सप्लाई कट हुई, ऑफ हुई या किसी किस्म की कोई इंटरप्शन आई, आपका डाटा वहां से क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। यहां तक बात क्लियर है। कहता है इसकी एग्जांपल्स देख लें, कौन कौन सी एग्जांपल्स हैं, RAM, random access memory, cache, registers. आप जानते हैं कि रैम आपकी प्राइमरी मेमोरी है, कैशे और रजिस्टर्स भी आपके इंटरनल प्रोसेसर्स यानी कि वो भी प्राइमरी मेमोरी में आते हैं। और ये मोस्टली आपकी प्राइमरी मेमोरीज क्या होती हैं, टेम्परेरी इन नेचर है, यानी कि जब तक डाटा यूज में है यहां तक रहेगा। और यूज के साथ साथ एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, आप यूज तो कर रहे थे लेकिन इलेक्ट्रिक पावर ही खत्म होगी, तो अब क्या होगा, वो डाटा वहां से रिमूव हो जाएगा। लेकिन अगर आप डाटा इस्तेमाल कर रहे हैं और इलेक्ट्रिक पावर भी इसे मिलती जा रही है, सप्लाई से मिल रही है पावर सप्लाई, तो फिर याद रखिएगा डाटा को होल्ड करके रखेगा जब तक इस डाटा को हम इस्तेमाल करें। बात क्लियर होगी। फिर बात करते हैं नॉन वॉलेटाइल की। नॉन वॉलेटाइल के बारे में बात क्या कहता है, कहता है it's a permanent memory. Volatile temporary, non volatile not temporary, यानी कि परमानेंट। ये डाटा को अपने पास संभाल के रखती है। कब तक? कहता है तब तक जब तक कि यूजर खुद उसे रिमूव नहीं करे, चाहे उसे पावर सप्लाई मिल रही है चाहे उसे पावर सप्लाई नहीं हो रही, डेटा को अपने पास वो हमेशा संभाल के रखेगा। बात क्लियर हुई? क्या कहता है, it's a permanent memory, retain the stored information for long term और फॉर फ्यूचर यूज।
यानी कि आपने एक दफ़ा जब डाटा स्टोर कर दिया है तो आपका वो तब तक रहेगा जब तक कि आप उसे स्टोर रखना चाहते हैं। खुदा ना खास्ता अगर आपकी हार्ड डिस्क या जो भी आप Non-Volatile Memory इस्तेमाल कर रहे हैं अगर वो क्रैश नहीं कर जाती या उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आ जाता तो आपका डाटा इन फ्यूचर जब जब चाहें उसे इस्तेमाल कर सकते। यहाँ तक बात क्लियर होगी। फिर इसकी एग्जांपल्स में बात करता है रोम। रोम चिप आपकी जो सी है डाटा को परमानेंटली स्टोर करती है। मैग्नेटिक मेमोरी सारी की सारी आपकी सेकेंडरी मेमोरी है, फ्लैश मेमोरी या Optical Memory, ये तीन मैग्नेटिक, ऑप्टिकल और फ्लैश मेमोरी ये सेकेंडरी मेमोरी है, जबकि रोम आपकी प्राइमरी मेमोरी है। अब ये तमाम के तमाम मेमोरीज आपकी क्या है, Non-Volatile Memory है। और Non-Volatile Memories बेसिकली क्या है, कहती हैं डाटा को परमानेंटली स्टोर। बात क्लियर होगी। कहते हैं ये क्वेश्चन बेसिकली दो तरह से आ सकता है। वो कहता है कि आप एक्सप्लेन करें Volatile Memory को और Non-Volatile Memory को, या सेकंड ऑप्शन क्या आ सकता है कि वो आपको ये कह सकता है कि इन दोनों के दरमियान डिफरेंस करें। और डिफरेंस कैसे होगा, फॉर एग्जांपल पहला डिफरेंस लिखा हुआ है it is a temporary memory, तो नॉन वोलेटाइल में क्या लिखा जाएगा, इट्स अ परमानेंट मेमोरी। अगर वो कहता है कि it requires power to maintain the stored information, it does not require any power to maintain the information. बात क्लियर हो रही है? क्यों नहीं रिक्वायर्ड? क्योंकि इसके ऊपर जो डाटा है वो परमानेंटली स्टोर हो रहा है। फिर आगे वो कहता है retain information as long as power supply in on, कहता है retain information as long as power supply is on और ऑफ। ऑन है या ऑफ है ये अपने आप मेंटेन करके रखता है। कौन? Non-Volatile. फिर क्या कहता है, store information lost when power supply is off. कहता है stored information is not lost even the power supply is interrupted और ऑफ। कहीं पर भी आपका डाटा जो उनसे लॉस नहीं हो। हाँ, सिर्फ एक सूरत में डाटा आपका लॉस होगा, वो क्या है कि अगर आपका हार्डवेयर ही फेल हो गया, जैसे कि आपकी हार्ड डिस्क में आपका डाटा रखा हुआ है और अगर हार्ड डिस्क फेल हो गया तो आपका डाटा जो उनसे रिकवर करना मुश्किल हो जाएगा। ठीक है, इसके अलावा कोई मसला नहीं है। इसकी एग्जांपल में आप रैम, कैशे, रजिस्टर्स की एग्जांपल दे सकते हैं। इसकी एग्जांपल में आप ROM, magnetic memory, flash memory, optical memory. अब देखिए मैग्नेटिक मेमोरी में कौन कौन सी है, हार्ड डिस्क है, मैग्नेटिक टेप है, पोर्टेबल हार्ड ड्राइव है। फ्लैश मेमोरी में आपकी यूएसबी फ्लैश मेमोरी है, फिर एसडी कार्ड्स हैं। Optical Memory में आपकी सीडीज, डीवीडीज, ब्लू रे, यानी कि आपके पास एक बहुत बड़ी लिस्ट है किसकी, Non-Volatile Memories की। ठीक है, Non-Volatile Memory में फ्लैश मेमोरी और Optical Memory याद रखिएगा मोस्टली पोर्टेबिलिटी के लिए इस्तेमाल की जाती है, यानी कि डाटा को एक जगह से दूसरी जगह मूव करने या ट्रांसफर करने के लिए इस्तेमाल। यहां तक बात क्लियर होगी। आज का जो लेक्चर था वो बेसिकली दो हिस्सों पे डिवाइड था। पहला हिस्सा जो सा था वो बेसिकली बिल्ट अप स्ट्रक्चर पे बेस कर रहा था और दूसरा हिस्सा आपका मेमोरी की टाइप सी according to the retention power.
जो बिल्टअप था उसमें आज हमने सिर्फ एक मेमोरी को डिस्कस किया था, दैट इज Optical Memory. जिस मेमोरी के अंदर हमने बात की थी आपकी इंफॉर्मेशन लेजर टेक्नोलॉजी के जरिए रीड राइट की जाती है, उसमें डाटा जो है पिट्स और लैंड्स की फॉर्म में रिप्रेजेंट किया जा रहा होता है। पिट्स वन को रिप्रेजेंट करते हैं, लैंड्स जीरो को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद हमने बात की थी कि जी इसके अंदर जो डाटा है वो क्या होता है, स्पाइरल ट्रैक की फॉर्म में स्टोर होता है, ठीक है। ये जो इसका साइज था हमने कहा था 12 सेंटीमीटर होता है और इसकी जो थिकनेस होती है वो 1.2 मिलीमीटर होती है। ठीक हो गया यहाँ तक। बहुत ज़्यादा चीप इन कॉस्ट थी और डाटा की स्टोरेज कैपेसिटी उस कॉस्ट के मुताबिक बहुत ज़्यादा थी। फिर उसके बाद हमने मेमोरी को डिस्कस किया according to the retention power. हमने कहा दो तरह की मेमोरी ये रिटेन करती हैं जो डाटा को, एक आपकी परमानेंट है, दूसरी आपकी टेम्परेरी है। एक आपकी नॉन वोलेटाइल है, दूसरी आपकी वॉलेटाइल है। वॉलेटाइल वो होती हैं जो कि टेम्परेरी होती हैं, नॉन वॉलेटाइल वो होती हैं जो कि परमानेंट होती हैं। टेम्परेरी के अंदर जब तक पावर मिलती रहेगी डाटा स्टोर रहेगा और जैसी ही पावर कट होगी डाटा रिमूव हो जाएगा। जबकि नॉन वॉलेटाइल के अंदर चाहे पावर मिले चाहे ना मिले, एक दफ़ा आपने स्टोर कर दिया तो डाटा फ्यूचर यूज़ के लिए लॉन्ग टर्म के लिए स्टोर रहेगा। आपकी एग्जाम्पल जो सी थी वॉलेटाइल के अंदर आपकी रैम, कैशे और रजिस्टर थी, जबकि जबकि आपकी जो सी नॉन वॉलेटाइल की एग्जाम्पल थी उसमें रोम है, उसमें तमाम की तमाम मैग्नेटिक मेमोरीज हैं, तमाम की तमाम फ्लैश मेमोरीज हैं, तमाम की तमाम जो आपकी हैं Optical Memories वो एग्जिस्ट करती हैं। यहाँ तक बात क्लियर हुई? उम्मीद है डियर स्टूडेंट्स कि आपको आज का लेक्चर समझ आ चुका होगा। इंशाअल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में आपसे फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।